आज इस वीडियो में हम काइनेटिक ग्रीन की तरफ से आने वाले सफर स्मार्ट इलेक्ट्रिक इरिक्से के बारे में बात करने वाले हैं वैसे आज के आधुनिक समय में लीड एसिड बैटरी वाला इरिक्सा नहीं लेना चाहिए लेकिन इस E-Rexe में कमपनी लीड एसिट बैटरी के साथ में दो लीथियो माइन बैटरी का आपसन भी देती है तो इस E-Rexe को ले सकते हैं बैटरी के बारे में तो मैंने आपको बता दिया है बाकि क्या के खुबियां इसमें मिलती हैं जानेंगे इस वीडियो में आप देख रहे हैं Motor Explain ऐसे वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करने चलिए वीडियो को सुरू हम कर लेते हैं दोस्तो Kinetic Green Electric E-Rexe तो मार्कित में है ही इसके इलावा आपको Kinetic का Electric E-Loader भी देखने को मिल जाएगा अगर बात करें सफर स्मार्ट Electric E-Rexe की तो इसे पैसेंजर सेगमेंट के लिए बनाया गया है इसकी Dimensions के बारे में बात हम कर लेते हैं लंबाई है इसकी 9ft 13 इंच की चोड़ाई है इसकी 3ft 2 इंच की उचाई है इसकी 5ft 8 इंच की इसी के साथ में Ground Cleans के अगर बात करें तो वो है इसकी 220 mm की ब्रेक की बात करेंगे तो तीनों पहियों में Drum Brake का Option मिल जाता है Driving Capacity है इसकी 4 पैसेंजर के साथ में एक Driver Top Speed मिल जाती है 25 km परती गंटा की Motor के बारे में अगर बात करें तो इसमें 1.2 kW की BLDC Motor दी गई है Gradability की बात करें तो इसमें 10.2 degree की Gradability मिल जाती है इसमें एक Magic Gear का Option भी दिया गया है जिससे आपको चड़ाई वाले रास्तों पर अच्छी पावर मिल जाती है ये Option आपको आम इरिक्सों में देखने को नहीं मिलेगा Certified Range के बारे में अगर बात करें तो कंपनी क्लेम करती है 100 km सिंगल चार्ज पर लेकिन टिपिकल रेंज 70 km के आसपास मिल जाएगी इस रेंज को देने के लिए Lead Acid Battery के साथ में लिथियमाइन बैटरी का Option भी दिया गया है अगर बात करें बैटरी के बारे में तो लेथियमाइन बैटरी के साथ में आपको मिलेगी 4 kWh की और Lead Acid Battery के साथ मिलेगी 140 AH की बैटरी को चार्ज करने के लिए ओफबोर चार्जर दिया गया है चार्जिंग टाइम है इसका 2-3 गंटे का औरमेंटर के बात करें तो क्लासिक का इस्तमाल किया गया है जो प्राइंट टाइम के ओटो में देखने को मिलता है इस इरिकसे के उपर कंपनी की तरफ से 3 साल की वारंटी मिलती है कीमत की बात करें तो इसकी सुरुवाती कीमत है 1,50,000 रुपे तो दोस्तों ये थी करनेटिक ग्रीन की तरफ से आने वाले सफर स्मार्ट इरिकसे की जानकारी अगर आपका बजट कम है तो आप ये इरिकसा ले सकते हैं लेकिन लीटियम आयन वाला वेरिंटी लेना लीड ऐसी ड्यानी की पानी वाली बैटरी वाला नहीं क्योंकि उसका मेंटरेंस भी जादा होता है और लाइफ भी कम होती है तो जब भी लेना लीटियम वाला ही लेना जानकारी अगर आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक जरूर करें आपका फिवरिट इरिकसा कौन सा है कॉमेंट करके जरूर बताएं इस वीडियो में इतना ही अम्मेडसास सफी आप सभी से विदा लेता हूँ मिलता हूँ आपसे आने वाली अगली वीडियो में आपका समेच्चरे दन्यवाद